Hello friends, welcome back to E education channel. So friends, आज आप देख रहे हैं आईटीआई अप्रेंटिसशिप के लिए यहाँ पर रिक्रूटमेंट जारी किया गया है। बट अदर स्ट्रीम के कैंडिडेट जैसे कि ग्रेजुएट कैंडिडेट, चाहे वो किसी भी स्ट्रीम से हों या फिर twelfth pass candidate, post graduate candidate, उन सभी के लिए भी वैकेंसी अवेलेबल है हर एक स्ट्रीम में। वीडियो के लास्ट में मैं इसी स्क्रीन पर तीन और वीडियो प्लेस कर दूंगा और प्लेलिस्ट में आप जाके देखेंगे तो बहुत सारी वैकेंसी अवेलेबल है अदर अदर कैटेगरी के लिए, के स्टूडेंट के लिए। ओके, सो आज हम बात करने जा रहे हैं आईटीआई, जिसमें कि सोलह डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड की वैकेंसी है, जैसे कि इलेक्ट्रीशियन हो गया, टर्नर हो गया, मैकेनिक हो गया, ड्राफ्टमैन हो गया, स्टेनोग्राफर हो गया, प्रोग्रामर हो गया, राइट, कारपेंटर हो गया, बहुत सारे वेल्डर हो गया, बहुत सारे वैकेंसी यहाँ पर रिलीज की गई है। इसमें आपको सैलरी भी मिलने वाला है, आ, कोई भी एग्जामिनेशन रिटर्न नहीं होने वाला है, सिर्फ आपका मेरिट बेस पे सिलेक्शन होगा। बट क्या प्रोसेस है या कैसे आपको अप्लाई करना है Online, ये मैं आपको दिखा देता हूँ लाइव। ओके, सो चलिए देखते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप अभी तक नहीं किए हैं तो। सो यहाँ पर देखेंगे ये जो है वैकेंसी जारी किया गया है हेल के द्वारा, राइट। सो यहाँ पर देखिए ये जो है हिंदुस्तान एरोनॉटिकल एरोनॉटिकल लिमिटेड नासिक में ये वैकेंसी है, जहाँ की आप देखेंगे जिन्होंने यहाँ पर आईटीआई किया है आठ हज़ार पचास रुपये आपको स्टेपेन के तौर पे मिलेगा। फिटर के लिए एक सौ अड़तीस वैकेंसी है, टूल डाई मेकर जिग और फिक्सर के लिए पाँच वैकेंसी है, डाई एंड मोल्ड के लिए पाँच वैकेंसी है, टर्नर के लिए बीस, मैकेनिक्स के लिए सत्रह, मैकेनिक्स ग्राइंडर के लिए सात, इलेक्ट्रीशियन के लिए सत्ताईस, मैकेनिक इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए आठ, मैकेनिकल ड्राफ्टमैन पाँच, मैकेनिक मोटर व्हीकल छः, आर ए सी है ना, रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग के लिए छः और यहाँ पर सात वैकेंसी पेंटर के लिए है। तो इसके लिए जिन्होंने दो साल का आईटीआई किया है रिस्पेक्टिव फील्ड में तो वो अप्लाई कर सकते हैं। जैसे पेंटर का आईटीआई किया तो बट दो साल का आईटीआई का कोर्स होना चाहिए तभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक साल का जिन्होंने IT किया आई किया है तो कारपेंटर छः vacancy, sheet metal worker चार vacancy, computer operator and programming assistant पचास vacancy, right, welder gas, right, इसमें यहाँ पर देखेंगे दस वैकेंसी, स्टेनोग्राफर तीन वैकेंसी। तो ये जो है यहाँ पर जितनी आपको प्रोफाइल दिख रही है इसमें सिर्फ एक साल का आईटीआई चाहिए। अब इसमें देखिए अप्लाई कैसे करना है ये मैं आपको बताता हूँ। बट यहाँ पर आईटीआई के बाद आपको डेफिनेटली रजिस्ट्रेशन होगा आपका, तो यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो apprenticeship India dot gov dot in पे जाके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ओके, ये डिफरेंट चीज़ें हैं। अब यहाँ पर सिलेक्शन जो होगा टेंथ का स्कोर और आईटीआई का स्कोर, इसके बेसिस पे फिफ्टी परसेंट दोनों का वेटेज लिया जाएगा, पचास परसेंट टेंथ का और पचास परसेंट आईटीआई का। उसके बेसिस पे जिसका मेरिट लिस्ट अच्छा रहेगा उसको जो है बुलाया जाएगा। तो यहाँ पर देखेंगे गाइस कि आपका लास्ट डेट है अप्लाई करने के लिए 31 अगस्त और सेकेंड और थर्ड वीक में आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए you know shortlist किया जाएगा कि आप आइए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, आपका नाम शॉर्टलिस्ट हुआ है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, तो आपको बुलाया जाएगा। और फोर्थ वीक में आपको जो है शॉर्टलिस्ट कर दिया जाएगा कि कितने कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए हैं जिसका कि ज्वाइनिंग होगा, है ना, सितंबर के लास्ट में। और सेकेंड वीक में आपका जो है अक्टूबर में दशहरा के आसपास, उससे पहले ही आपका जो है ज्वाइनिंग हो जाएगा। ठीक है, अब कैसे अप्लाई करना है ये मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो इसमें यहाँ पर एक क्यूआर कोड दिया गया है और एक लिंक दिया गया है। अगर आप क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे या फिर लिंक को क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आप जो है एक गूगल फॉर्म खुलेगा, वहाँ पर आप ये देखिए ये दिया गया ना IT for link for the ITI candidate, तो क्यूआर कोड इससे भी कर सकते हैं या यहाँ पर इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक पेज खुल रहा है, राइट। सो ये पेज खुल जाएगा, ठीक है, यहाँ पर एक पेज खुलेगा गूगल पेज, ये देखिए खुल गया। तो Google application form for ITI apprenticeship candidates at HAL Nashik 2024, तो यहाँ मुझे साइन इन मांग रहा है, तो आप अपना जीमेल आईडी जो होगा उसे साइन इन कर लीजिएगा। उसके बाद पूरा फॉर्म फिल कर लीजिएगा यहाँ पर, एंड कोई भी फी नहीं है, और डॉक्यूमेंट अपलोड कर दीजिएगा, that's it. Okay, so good luck, मिलते हैं नए वैकेंसी में। कोई भी हेल्प चाहिए तो ज़रूर बताइएगा। So good luck, thanks for watching this video, thank you.